हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ Redmi का Note 7s, जो Redmi का एक बहुत अच्छा मोबाइल है और इस मोबाइल की कीमत है 10,000 रुपये। दूसरी तरफ है Infinix का Hot 8, जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है। इस मोबाइल की कीमत है सिर्फ 7,000 रुपये। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमियां हैं और आपको इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। तो अगर आप 8-10 हज़ार के आसपास का मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं अगर आप 10,000 रुपये Redmi Note 7s पे खर्च करते हैं तो इसके साथ आपको क्या क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है ये मिनी बॉक्स, जिसमें पीछे की तरफ लगा हुआ मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिलते हैं आपको कुछ यूजर मैनुअल इस तरीके से, और एक मिलता है कवर। कवर की क्वालिटी इस मोबाइल के साथ आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल मिलती है। बाकी कमी यह है इस मोबाइल की डिस्प्ले पर आपको स्क्रीन गार्ड पहले से लगा हुआ नहीं मिलता, ये इसके अंदर कमी है। बाद में रखा हुआ मिलता है आपको मोबाइल, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखी हुई मिलती है ये डेटा केबल। इस डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत अच्छी है और अच्छी चीज़ यह है इस मोबाइल के साथ आपको ये टाइप सी केबल मिलती है। तो Note 7s के अंदर आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट मिलता है, ये इसमें खूबी है। बाद में रखा हुआ मिलता है आपको ये चार्जर ब्लैक कलर के अंदर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी मिलती है और इसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है 5 वोल्ट 2 एम्पियर का ही। तो एक नॉर्मल चार्जर आपको 10 वाट का इस मोबाइल के साथ मिलता है। हालांकि ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, लेकिन एक फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ नहीं मिलता क्योंकि ये बजट मोबाइल है, रेट काफ़ी कम है 10,000 रुपये। तो आप मार्केट से खरीद के एक फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सारा सामान आपको मिलता है 10,000 में Redmi के Note 7s के साथ। चलिए देखते हैं अगर आप 3,000 रुपये और कम खर्च करते हैं तो Infinix के Hot 8 के साथ आपको क्या क्या मिलता है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं Infinix के Hot 8 को, इसमें सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है मोबाइल, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में रखे हुए मिलते हैं कुछ यूजर मैनुअल। इसके बाद आपको मिलता है अच्छी क्वालिटी के अंदर एक कवर। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है मोबाइल की डिस्प्ले के लिए एक स्क्रीन गार्ड, जिसको आप खुद से अप्लाई कर सकते हैं। बाद में रखी हुई मिलती है एक डेटा केबल। इस डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी दोनों अच्छी हैं, लेकिन ये टाइप सी केबल नहीं है क्योंकि इस मोबाइल का रेट ही काफ़ी कम है, सिर्फ 7,000 रुपये, तो ये इतनी बड़ी कमी नहीं है। बाद में रखा हुआ मिलता है आपको ये व्हाइट कलर के अंदर चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है 5 वोल्ट 2 एम्पियर का ही। तो दोनों मोबाइल के साथ आपको एक जैसा ही चार्जर मिलता है। हालांकि इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट नहीं मिलता, तो आप मार्केट से भी खरीद के एक फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो ये सारा सामान आपको मिलता है सिर्फ 7,000 में Infinix के Hot 8 के साथ। अब देखा जाए तो रेट में तो 3,000 का फर्क है, लेकिन Note 7s के अंदर आपको सिर्फ यही फर्क देखने को मिलता है, उस मोबाइल के साथ आपको टाइप सी केबल मिलती है जो Infinix के साथ नहीं मिलती। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो आपको ज़्यादा अच्छा सामान मिलता है Infinix के Hot 8 के साथ। बॉक्स के कंटेंट्स आपको Infinix के साथ ज़्यादा अच्छे मिलते हैं Redmi Note 7s से। आखिर में ये सिम इजेक्टर टूल रखा हुआ मिलता है। चलिए बात कर लेते हैं मोबाइल के डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलता है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया डिज़ाइन। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इन दोनों मोबाइल्स के बैक पैनल पे बहुत अच्छी लग रही है। देखने में डिज़ाइन दोनों ही मोबाइल्स के बहुत अच्छे हैं, लेकिन Redmi Note 7s के अंदर आपको ग्लास लुक मिलता है। इसमें आपको पीछे की तरफ लगा हुआ मिलता है गोरिल्ला ग्लास, तो स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको Infinix में देखने को मिलती है, Note 7s में देखने को नहीं मिलती। डिजाइन के अंदर Note 7s ज़्यादा अच्छा है। बात करें कैमरे के बारे में तो Infinix के Hot 8 में आपको पीछे 3 कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है 13 मेगापिक्सल का, दूसरा 2 मेगापिक्सल का और तीसरा इसमें आपको मिलता है low light sensor. Front camera इसमें आपको मिलता है 8 मेगापिक्सल का फ्लैश के साथ। इस मोबाइल में आपको दोनों तरफ फ्लैश मिलती है।
रेट के हिसाब से इस मोबाइल की कैमरे की परफॉर्मेंस आपको नॉर्मल ही मिलती है। वहीं दूसरी तरफ Redmi के Note 7s में आपको पीछे की तरफ दो कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 5 मेगापिक्सल का और इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है 13 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है Redmi के Note 7s के अंदर। पोर्ट्रेट मोड के अंदर इस मोबाइल की एज डिटेक्शन भी बहुत अच्छी है और बैकग्राउंड भी बहुत अच्छे से ब्लर होता है। तो ज़्यादा अच्छा कैमरा आपको Redmi के Note 7s के अंदर मिलता है Infinix से। दोनों मोबाइल्स में आपको बैक पैनल पर फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया गया है। आप देख सकते हैं इन दोनों मोबाइल्स का कंप्लीट डिज़ाइन। किस मोबाइल का डिज़ाइन आपको ज़्यादा पसंद आया ये चीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बात करें डिस्प्ले साइज़ के बारे में तो Redmi के Note 7s में आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है 6.3 इंचेस का और Infinix के Hot 8 के अंदर आपको डिस्प्ले मिलती है 6.5 इंचेस की। तो डिस्प्ले साइज़ के अंदर आपको Infinix के अंदर और भी ज़्यादा बड़ी डिस्प्ले मिलती है Redmi के Note 7s से। डिस्प्ले साइज़ के अंदर आपको Infinix ज़्यादा अच्छा मिलता है। बाकी कलर्स के अंदर मैं आपको फ़र्क दिखा देता हूँ, Infinix के अंदर भी और Note 7s में भी। दोनों मोबाइल्स में एक नॉच वाली डिस्प्ले मिलती है। यूजर इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है। Redmi के अंदर आपको स्क्रीन पे ही सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं और Infinix के अंदर आपको ये शॉर्टकट दी गई है जिससे आप अपनी सारी एप्लीकेशंस एक्सेस कर सकते हैं। इसके अंदर आपको ऐप ड्रॉअर मिलता है। देखने में ज़्यादा अच्छा यूजर इंटरफेस लग रहा है Infinix का, लेकिन जो ज़्यादा फास्ट है, ज़्यादा स्मूथ है वो Redmi का है। इसके अलावा इन दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले में आपको दिखा देता हूँ। Redmi के Note 7s में जो आपको डिस्प्ले मिलती है वो आपको फुल HD plus display मिलती है। तो डिस्प्ले के अंदर जो आपको कलर्स मिलते हैं, क्वालिटी मिलती है, वो ज़्यादा अच्छी है Infinix से Redmi के Note 7s के अंदर। तो डिस्प्ले साइज़ के अंदर Infinix ज़्यादा अच्छा है और डिस्प्ले की क्वालिटी में, कलर्स में Redmi का Note 7s। बाकी डिस्प्ले के अंदर एजिस बेजल्स आपको दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले में लगभग बराबर ही मिलते हैं। जो नॉच है वो आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है Infinix के अंदर, इसकी नॉच का लुक ज़्यादा अच्छा लग रहा है। लेफ्ट साइड पे दोनों मोबाइल्स में आपको सिम की ट्रे दी गई है। अच्छी चीज़ यह है Infinix के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, लेकिन Redmi Note 7s में तीनों चीज़ एक साथ नहीं लगा सकते, ये इसके अंदर कमी है। नीचे की तरफ दोनों मोबाइल्स में चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक दिया गया है। राइट साइड पे वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स। Redmi के Note 7s में आपको ये खूबी मिल जाती है, लेकिन इसमें आपको ऊपर की तरफ IR blaster मिलता है जिससे आपका MI remote काम करता है, तो TV वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं। बाकी इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको इंटरनल स्टोरेज मिलती है। Redmi के Note 7s में 10,000 में 3 GB की रैम और 32 GB की इंटरनल स्टोरेज। Infinix के Hot 8 में आपको सिर्फ 7,000 में मिलती है 4 GB की रैम और 64 GB की इंटरनल स्टोरेज। इस चीज़ के अंदर Infinix ज़्यादा अच्छा है, इसका रेट भी 3,000 कम है और इसके अंदर आपको इंटरनल स्टोरेज भी ज़्यादा मिलती है। Redmi के अंदर 32 GB में से मिलती है 21.5 GB के आसपास और Infinix के अंदर आपको मिलती है 64 GB में से 53.5 GB के आसपास। तो तकरीबन 32 GB का फर्क है। Infinix के अंदर आपको ज़्यादा मिलती है Redmi से। इस चीज़ में Infinix ज़्यादा अच्छा है, इसकी कीमत भी 3,000 रुपये कम है। इसके अलावा इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको मिलता है एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन एंड्रॉइड पाई। इस चीज़ के अंदर दोनों अच्छे हैं। बात करें बैटरी के बारे में तो Infinix के अंदर आपको बैटरी मिलती है 5000 mAh की और Redmi के Note 7s में आपको बैटरी मिलती है 4000 mAh की। बैटरी बैकअप दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एक दिन का आराम से मिल जाता है।
फिर भी रेट के हिसाब से अगर बैटरी देखी जाए तो आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है इन्फिनिक्स के अंदर। इसके अंदर आपको 5000 mAh की बैटरी मिलती है। बात करें प्रोसेसर के बारे में तो इन्फिनिक्स के अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का P22 processor और Redmi के Note 7s में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का 660 प्रोसेसर। तो ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर आपको मिलता है Redmi के Note 7s के अंदर। अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको गेम वगैरह खेलने हैं तो Redmi का Note 7s ही आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। हैवी यूज़ में Redmi Note 7 ज़्यादा अच्छा है। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं इन दोनों मोबाइल्स के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं अब सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। देखिए ये चीज़ सबसे पहले मैटर करती है कि आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि कुछ खूबी आपको Redmi के Note 7s में अच्छी मिलती हैं, कुछ चीज़ें Infinix के Hot 8 में। तो ये आपकी ज़रूरत के ऊपर मैटर करता है। तो देखिए अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिस्प्ले साइज़, आपको डिस्प्ले साइज़ अच्छा चाहिए तो आप Infinix Hot 8 ले लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी तो भी आप Infinix का Hot 8 ही ले लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा अगर आपको इंटरनल स्टोरेज ज़्यादा चाहिए तो भी आप Infinix ही ले लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे अच्छी खूबी Infinix की ये है, इस मोबाइल की कीमत काफ़ी कम है, सिर्फ 7000 रुपये। इस हिसाब से इसके अंदर आपको Features बहुत अच्छे मिलते हैं। तो अगर आपका बजट 7000 तक का ही है, आप उससे ऊपर नहीं बढ़ सकते, तो आप Infinix ही ले लीजिएगा। इस मोबाइल के अंदर आपको काफ़ी अच्छे Features मिलते हैं। तो ये चार खूबी आपको इस मोबाइल के अंदर मिलती हैं। बाकी अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल की डिस्प्ले क्वालिटी की, आपको डिस्प्ले के अंदर कलर्स अच्छे चाहिए तो Redmi Note 7s के अंदर आपको ये खूबी मिलती है। बाकी अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, आपको कैमरे की परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको Note 7s के अंदर ही ज़्यादा अच्छा कैमरा मिलता है। बाकी अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल के डिज़ाइन की, आपको डिज़ाइन की क्वालिटी भी अच्छी चाहिए तो Note 7s के अंदर आपको गोरिल्ला ग्लास भी लगा हुआ मिलता है, ये इसके अंदर खूबी है। इसके अलावा अगर आपकी मेन जरूरत है मोबाइल के प्रोसेसर की, आप एक हैवी यूजर हैं तो Note 7s के अंदर ही आपको ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर मिलता है इन दोनों मोबाइल्स में। तो चार खूबियां Infinix के Hot 8 में हैं, उसी तरीके से चार बड़ी खूबियां Redmi के Note 7s के अंदर हैं। Infinix के अंदर आपको डिस्प्ले का साइज, बैटरी, इसका प्राइस कम और इसकी इंटरनल स्टोरेज, ये चार खूबियां हैं। Redmi के Note 7s में इसका प्रोसेसर, डिस्प्ले की क्वालिटी, डिज़ाइन और कैमरा। अब आप मुझे बताइएगा आपकी ज़रूरत के हिसाब से आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, आपको Infinix की चार खूबियां पसंद आई या Redmi के Note 7s की। अब रेट के अंदर भी 3000 का फर्क है, जो कि काफ़ी बड़ा फर्क है। उस हिसाब से देखा जाए तो आपको क्वालिटी भी ज़्यादा अच्छी Note 7s के अंदर ही मिलती है, क्योंकि इसकी कीमत ज़्यादा है। इन हैंड फील आपको इस मोबाइल की ज़्यादा अच्छी मिलती है। बाकी मुझे इन दोनों मोबाइल्स में Redmi Note 7s अच्छा लगा, आप मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिएगा, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।